नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का welcome, अभिनंदन है टीचर्स फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। जी हाँ, बात करेंगे बाल विकास के मॉडल पेपर के बाई Jaiswal Sir, यानी कि मैं दोस्तों चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी की बात कर रहे हैं। तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे और ये दोस्तों जो आपका 2021 का जनरेशन है, इस जनरेशन, इस सिलेबस के अकॉर्डिंग यह मॉडल पेपर तैयार किया गया है। जी हाँ, पूरा निचोड़ तैयार किया गया है जो एक आपको एक लेवल अप करता है। जी हाँ, वन प्लस लेवल अप करेगा, ए प्लस ग्रेड जिसे हम बच्चों से बोलते हैं ना ए प्लस ग्रेड, वैसे ही लेवल आपको अप करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर आप लोग भी दोस्तों कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, क्योंकि ये मॉडल पेपर है, आपकी कितनी तैयारी हुई है। तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेंगे, कमेंट करके आपको बताना है। अगर आपका स्कोर ट्वेंटी प्लस होता है तो आप वाकई में जीनियस हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं सीखने से जुड़ी नहीं हैं। अब देखिए, सीखने से जुड़ी, सीखना देखिए सभी प्यारे मित्र जानते हैं, जितना ज़्यादा सीखेंगे उतना ही अच्छा, लेकिन सीखने की विशेषताएं भी होती हैं, इनसे आपका जुड़ा हुआ नहीं है। व्यवहार में स्थायी परिवर्तन, देखिए जब आप कुछ सीखते हैं तो व्यवहार में स्थायी परिवर्तन आता है, ये विशेषता होगी, ठीक है। नई प्रक्रिया का अधिग्रहण, अधिग्रहण मतलब होता है सीखना, अपने अंदर लाना, ठीक है। तो जो आप सीखेंगे तो नई प्रक्रिया का भी अधिग्रहण भी होगा, ठीक है। और प्रशिक्षण और अवलोकन, देखिए जब आप सीखेंगे तो प्रशिक्षण भी करना होगा और कुछ अवलोकन भी करेंगे, तो तीनों आपके जो है सीखने की विशेषताएं से जुड़े हुए हैं। लेकिन जो आपका सी ऑप्शन दिया है कि उत्तेजना और प्रतिक्रिया के बीच विघटन, तो ये आपका दोस्तों सीखने की विशेषता से नहीं जुड़ा हुआ है, तो according to questions right option number C हो जाएगा। आप लोग भी अपना ओपिनियन, अपना कमेंट, ठीक है, अपना फीडबैक कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, सेकंड प्रश्न क्या कह रहा है, स्क्रीन पर है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। स्कूल परिसर में बच्चे का समाजीकरण निम्न तरीके से किया जाएगा। अब देखिए प्रश्न पूछा गया, यहाँ पे दिया गया स्कूल परिसर में, देखिए स्कूल परिसर में मतलब स्कूल की बात ही कर रहे हैं, तो बच्चे का समाजीकरण किस तरीके से किया जाएगा। अब देखिए आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं शिक्षक बंद होते हैं, जानना बहुत ही जरूरी होगा। तो बच्चे स्कूल में रहने के दौरान समाज की मान्यताओं, मूल्यों और रूढ़िवादिताओं को अपनाता है। बच्चा अपने शिक्षकों को आचरण को आत्मघात करता है और स्कूल परिसर में संस्कृत के विभिन्न पहलुओं को सीखता है, या बच्चे खेल के माध्यम से साथियों के साथ सामाजिक हो जाता है, या उपरोक्त सभी। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे जिनका सपना अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, हर एक भाई बहन, हर एक गृहिणी। तो स्कूल परिसर में बच्चे का समाजीकरण निम्न किस तरीके से किया जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही होना चाहिए।
तीसरा प्रश्न मित्रों पूछा जा रहा है कि यदि स्कूल में पूरे समय तक बच्चों को शिक्षा कार्यक्रमों में पूरी तरह व्यस्त रखा जाए तो आपके अनुसार इनमें से कौन सी समस्या पैदा नहीं होगी। अब देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण लाजवाब प्रश्न है। मतलब ये कि यदि स्कूल में पूरे समय बच्चों को शिक्षा कार्यक्रम में पूरी तरह से व्यस्तता बच्चों में रखी जाए तो आपके अनुसार जब पूरे बच्चे पूरी, ठीक है, शिक्षा कार्यक्रम में व्यस्त रहेंगे तो आप ये बताइए आपका जो ओपिनियन है कि कौन सी समस्या पैदा नहीं होगी। गृह कार्य देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, छात्रों को स्कूल के बाद ट्यूशन पढ़ाने की ज़रूरत नहीं होगी, अनुशासनहीनता पैदा नहीं होगी या छात्रों में पढ़ने के प्रति रुचि में कमी नहीं आएगी। अब आप लोग क्या करेंगे, आपका कमेंट क्या कहता है, सभी प्यारे में फीडबैक कमेंट करेंगे। तो राइट ऑप्शन क्या होगा, यदि स्कूल में पूरे समय तक बच्चों को शिक्षा कार्यक्रम में पूरी तरह व्यस्त रखा जाए तो आपके अनुसार समस्या छात्रों में पढ़ने के प्रति रुचि में कमी नहीं आएगी, यह समस्या पैदा नहीं होगी। ठीक है, तो आपका कौन सी समस्या पैदा नहीं होगी, छात्रों में पढ़ने के प्रति रुचि में कमी नहीं आएगी, तो ये समस्या पैदा नहीं होगी। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि वह कारक जो किसी बालक के कार्य करने के उत्साह को बढ़ाता या घटाता है, ठीक है, ऐसा कारक बताना है जो बालक बालिका शिक्षक शिक्षिका की नहीं बात कर रहे हैं, शिक्षक शिक्षिका को सोचना है कि ऐसा कारक खोजिए ढूंढिए जो बालक के कार्य करने के उत्साह को बढ़ाते या घटाते हैं, वह अधिगम है, स्वधारणा है या अभिप्रेरणा है, इनमें से कोई नहीं। तो सभी प्यारे मित्र जानते हैं अभिप्रेरणा वह कारक होता है जो बालक के उत्साह को बढ़ाता है, और अगर अभिप्रेरणा नेगेटिव हो गया तो वह उत्साह को घटाता भी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कक्षा कक्ष में प्रयोग की जाने वाली छात्र केंद्रित शिक्षण विधियों में प्राय शिक्षक की भूमिका रहती है। देखिए कक्षा कक्ष में जो प्रयोग की जाने वाली छात्र केंद्रित शिक्षण विधियां होती हैं उनमें प्राय आपकी क्या भूमिका होगी, आप यानी भावी अध्यापक अध्यापिका शिक्षक शिक्षिका की भूमिका क्या रहती है कि समस्या उत्पन्न करने वाली परिस्थितियों का निर्माण करना, ये छात्रों के लिए स्वाभाविक सामग्रियां एवं संसाधन को जुटाना, ये छात्रों की उपकल्पना निर्माण में मदद करना, हेल्प करना या उपरोक्त सभी होगा। तो आपका फीडबैक, आपको ओपिनियन क्या कहता है नीचे कमेंट बॉक्स में करें। राइट ऑप्शन डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगला प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर है कि शिक्षा के क्षेत्र में पाठचर्चा शब्दावली की ओर संकेत करती है। देखिए शिक्षा के क्षेत्र में जो आपके पाठचर्या होती है, यहाँ पे चर्चा नहीं है, पाठचर्या है, ठीक है, करिकुलम की बात कर रहे हैं, तो शब्दावली की ओर संकेत करते हैं। किस शब्दावली की ओर? कि विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं, यह मूल्यांकन प्रक्रिया होगा, या मेरे प्यारे मित्रों शिक्षक में प्रयुक्त की जाने वाली पाठ्य सामग्री या शिक्षण पद्धति एवं पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु। आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है कि शिक्षा के क्षेत्र में पाठचर्या शब्दावली किस ओर संकेत करती है कि विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें विद्यार्थी प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। पहला ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एनर्जी डाउन नहीं करना है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि, हमें कुछ नहीं चाहिए, सिलेक्शन चाहिए। कितना भी मेहनत करें आपके साथ 24 आवर्स मल्टीप्लिकेशन 7 पूरे हफ्ते आपके साथ हैं, 24 दिनों, ठीक है, पूरे महीने 24 घंटे आपके साथ है, पूरे साल आपके साथ है, जब तक एग्जाम आप लोग क्रैक नहीं कर लेंगे। तो कौन सी भूमिका बचपन की अवधि के दौरान समूह में स्वीकार भूमिकाओं और व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करता है? भाई बहन और शिक्षक का समूह, शिक्षक और साथियों का समूह, सहकर्मी माता पिता या माता पिता और भाई बहन। तो ऐसी भूमिका, कौन सी भूमिका बचपन की अवधि के दौरान, ठीक है, समूह में स्वीकार भूमिकाओं और व्यवहारों के बारे में जानकारी प्रदान करता है, वह माता पिता और भाई बहन होता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों कि अभिभावक शिक्षक बैठक के संगठन का लाभ क्या होता है। देखिए जब आप लोग देखते होंगे कि जब अभिभावक और शिक्षक दोनों का जब बैठक होता है संगठन के रूप में, उसका लाभ क्या निकलता है, प्रॉफिट क्या होता है इस संगठन करने का, इस संगठन का उद्देश्य से क्या लाभ होगा कि शिक्षक को अपने छात्रों की पारिवारिक स्थितियों के बारे में खुद को परिचित कर सकते हैं, माता-पिता अपने बच्चों की विकास संबंधी समस्याओं के बारे में जान सकते हैं, माता-पिता और शिक्षक दोनों ही बच्चों के बारे में अपने विचार साझा कर सकते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो अभिभावक शिक्षक बैठक में संगठन का लाभ यही मिलता है कि माता-पिता और शिक्षक दोनों ही बच्चों के बारे में अपने विचार साझा कर सकते हैं कि शिक्षकों के विचार क्या हैं, फिर अपने जो अभिभावक होंगे उनके विचार क्या हैं, तो दोनों विचार क्या है साझा करते हैं, जिससे एक लाभ मिलता है, ठीक है, जिससे बच्चे अच्छे तरीके से समझ सकें, सीख सकें और शिक्षा का स्तर निरंतर बढ़ता रहे। दोस्तों उच्च जाति का एक शिक्षक निम्न जाति के छात्र के साथ पक्षपातपूर्ण शिक्षक को अपना क्या सलाह देना चाहिए। अर्थात देखिए एक उच्च जाति का कोई शिक्षक शिक्षिका है जो एक निम्न जाति के बालक या छात्र के साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार करता है या पक्षपात करता है, ठीक है, तो एक शिक्षक होने के नाते आपको क्या सलाह देना होगा कि संकीर्ण सोच के लिए उसे फटकार लगाएंगे, उनका रवैया ठीक नहीं है, या संवैधानिक प्रावधानों के खिलाफ उन्हें धमकाएंगे, या उन्हें राष्ट्रीय भावना और समय की आवश्यकता के खिलाफ व्यवहार नहीं करना चाहिए। देखिए एक शिक्षक भी है तो देखिए आप ज़्यादा क्रोधित होकर बात भी नहीं कर सकते, क्योंकि शिक्षक का जो कार्य होता है शिक्षा देना और विनम्रतापूर्वक, ठीक है, विनम्र जो ये नाम होता है, विनम्रतापूर्वक हर एक चीज़ें समझाना, सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो उच्च जाति का अगर कोई शिक्षक है जो निम्न जाति के छात्र पक्षपातपूर्ण करता है, तो आप एक शिक्षक होने के नाते ये सलाह कर सकते हैं कि उन्हें क्या है, राष्ट्रीय भावना और समय की आवश्यकता के खिलाफ व्यवहार नहीं करना चाहिए।
अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, टेंथ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, स्क्रीन पर है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। दोस्तों प्रश्न लाजवाब है कि व्यक्तित्व के बारे में समाजशास्त्रियों की राय क्या है। जी हाँ, जो व्यक्तित्व होता है इनमें समाजशास्त्रियों की राय क्या है कि व्यक्तित्व जन्म से ही एक बच्चे में मौजूद है, व्यक्तित्व माता पिता विरासत से मुक्त रहता है, या व्यक्तित्व समूह संस्कृति से प्रभावित होता है, या किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व पर संस्कृति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तो व्यक्ति के बारे में समाजशास्त्रियों की राय है कि व्यक्तित्व समूह और संस्कृति से प्रभावित होता है। तो राइट ऑप्शन सी हो जाए, क्योंकि अगर आप हैं जिस समूह में रहेंगे प्रभावित होंगे, जिस संस्कृति में रहेंगे, ठीक है। आप ये देखिए हमारे देश में कितनी जातियां हैं, ये जातियां क्यों हो रहा है, ये संस्कृत का कारण है कि हमारे ऐसी संस्कृति है, ठीक है, OBC, general, ST, SC category में बांटा गया है। ये क्या है, ये हम व्यक्ति और समूह, यानी इसीलिए तो बताया गया है समाजशास्त्रियों के द्वारा कि व्यक्तित्व को समूह और संस्कृति क्या है, प्रभावित करती है। अगला प्रश्न दिया गया है कि जब एक बच्चे को उपहार दिया जाता है तो बच्चे के विकास पर इसका किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। आप लोग भी ऐसा किए होंगे कि जब एक बच्चे को आप लोग उपहार देंगे उस बच्चे की प्रतिक्रिया देखिएगा तो बच्चे का जो विकास पर इस किस पर प्रभाव मतलब प्रभाव पड़ेगा कि बच्चे का विकास तेज हो गया हो, बच्चे का विकास मंद हो गया हो, बाद के चरण में बच्चे का विकास धीमा हो या बच्चे का विकास धीमे स्थान से चल रहा हो। तो मैं दोस्तों हमेशा कहता था एक ऐसे शिक्षक होते हैं जो बालक को डरा देते हैं तो बच्चा क्या होता है भैया, सीमित रह जाता है। और एक ऐसे शिक्षक होते हैं जो बच्चे के पीठ को थपथपा देते हैं तो बच्चा आसमान को छू लेता है, अर्थात जो उसके सपने होते हैं, ड्रीम्स होते हैं, उसको पूरा कर लेता है। तो मतलब यह समझ आए कि जब जब एक बच्चे को उपहार दिया जाए मतलब उसको क्या है, एक मोटिवेट किया जाए, ठीक है, प्रेरणा दी जाती है। उपहार का मतलब कोई एक पैसा रुपया नहीं होता, एक प्रेरणा होता है कि आपने ऐसा किया, ऐसा आपको उपहार, उसको खुशी मिलती है। तो अर्थात हम यह कह सकते हैं कि बच्चे का विकास तेज हो गया है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न कि प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। जब शिक्षक अपने छात्रों को कठोर दंड का प्रशासन करते हैं तो इसका हानिकारक प्रभाव किस रूप में प्रदर्शित हो सकता है। देखिए, जब कोई शिक्षक अपने छात्रों में कठोर दंड का प्रशासन करेंगे, इसका हानिकारक प्रभाव क्या होता है, बच्चों में मनोग्रंथि के विकास पर पड़ता है। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि स्व अध्ययन की आदत आप छात्रों में किस प्रकार विकसित कर सकते हैं। स्व अध्ययन की उपलब्धियों को गिनाकर, नवीन साहित्य उपलब्ध करके, स्व अध्ययन करने वाले व्यक्तियों का उदाहरण देकर या स्व अध्ययन के प्रति प्रेरणा देकर। तो सभी प्यारे मित्र जानते हैं कि स्व अध्ययन की आदत आप छात्रों में किस प्रकार विकसित कर सकते हैं। तो एक विकसित करना और प्रेरणा, तो स्वअध्ययन के प्रति प्रेरणा देकर, प्रेरणा अगर कहीं शब्द आता है तो ये समझ लीजिए एक पॉजिटिव वर्ड है। तो प्रेरणा ये सारी चीज़ें हैं, प्रेरणा हो गया, अभिप्रेरणा हो गया, ठीक है, मोटिवेशन हो गया, ये क्या होती है बाल विकास में पॉजिटिव वर्ण कहलाते हैं, पॉजिटिव शब्द कहलाते हैं, ठीक है, पॉजिटिव लाइन आपकी बन जाती है। तो इन आपको थोड़ा थोड़ी चीज़ें, ठीक है, रिमाइंड करना है, माइंड में करना है तो आसान हो जाएगा तीस में तीस लाना। अगला प्रश्न है, मान लीजिए कि एक शिक्षक की ऊंचाई बहुत कम है, आप लोग ऐसा देखते होंगे, यह एक उचित तरीके से ब्लैक बोर्ड का उपयोग करने में बाधा उत्पन्न करता है, इसलिए शिक्षक जो होता है शिक्षक द्वारा अत्यधिक सावधानी के बावजूद पाठों का पालन नहीं कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में आप उसे क्या सुझाव देना चाहेंगे कि अच्छा कम से कम आप अपने श्रम और कपड़े धूल कणों से बचा सकते हैं, आप उन्हें छात्रों की मदद से ईंटों का अस्थायी मंच बनाने का सुझाव देंगे, या आप उसे सिद्धांत के लिए शिकायत करने का सुझाव देंगे, या ब्लैक बोर्ड का पुनर्निर्माण करने के लिए अपने छात्रों से क्या है इनका क्या करेंगे, इनको क्या है एकत्रित करेंगे। तो सभी प्यारे मित्र जानते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए लंबाई ऊंचाई ये मान्यता नहीं रखता, मान्यता ये रखता है शिक्षा में ज्ञान, कितना ज़्यादा आप लोग ज्ञान दे सकते हैं, ज्ञान और संस्कृति, ठीक है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पर ये होना चाहिए एक सुझाव के तौर पर कि आप उसे सिद्धांत के लिए क्या करेंगे, सॉरी आप उन्हें छात्रों की मदद से क्या होता है एक ईंटों का अस्थायी मंच बनाने के लिए सुझाव दे सकते हैं। एक अस्थायी मंच बना लीजिए जिससे ब्लैक बोर्ड आपको आसानी से आपके हाथ पहुंच जाएंगे, जिससे आप आसानी से बहुत अच्छे तरीके से बच्चों को समझा सकते हैं। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न दिया गया आपको स्क्रीन पर, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, जिनका सपना अध्यापक अध्यापिका शिक्षक बनना, सभी लोग देखिए फीडबैक करें, सहयोग करें, शिक्षा का सहयोग करें, क्योंकि पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। अगला प्रश्न है, प्रेरणा लक्ष्योन्मुखी बनाने के साथ साथ मुक्त करती है। देखिए प्रेरणा जो है लक्ष्योन्मुखी बनाती है, माने लक्ष्य की ओर ले जाती है, लेकिन उसके साथ मुक्त करती है। किसको मुक्त करती है? अभिमान से, तनाव से, ज्ञान से या शक्ति से। तो किससे मुक्त करती? तो सभी प्यारे मित्र जानते हैं कि जो प्रेरणा हमें मिलती है, मोटिवेशन मिलता है, हमें अपने लक्ष्य की ओर, ठीक है, ले जाता है, लेकिन उसके साथ साथ क्या होता है, तनाव से हमें मुक्त भी करती है। अगला प्रश्न दिया गया है, सिक्सटीन नंबर देख लेते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है आप लोगों की स्क्रीन पर है। प्रश्न यह है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्न में से किस दायित्व को पूरा करना होगा। जी हाँ, जो आपका शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 है, ठीक है, आरटी एक्ट आपने पढ़ा होगा, तो इस अधिनियम के तौर पर आपको बताना है कि एक अध्यापक को किस दायित्व को पूरा करना होगा। विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होना होगा, पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा, संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा, या उपरोक्त सभी। तो देखिए आरटी एक्ट शिक्षा अधिकार अधिनियम जो 2009 है दोस्तों, एक अध्यापक अध्यापिका को दायित्व, ये तीनों दायित्व क्या है पूरा करना होगा, अर्थात हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया गया है प्यारे मित्रों, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, ठीक है। सेवनटीन नंबर प्रश्न है और आपको पता है थर्टी नंबर का यह सेशन है, यह आपका मॉडल पेपर है। अनौपचारिक शिक्षा क्या है दोस्तों? जी हाँ, अनौपचारिक शिक्षा परिवार, समुदाय एवं धर्म आदि के माध्यम से प्रदान की जाती है। कोई निश्चित पाठ्यक्रम नहीं होता, ज्ञान प्राप्त के लिए अभिप्रेरित नहीं होता है या किसी संगठित अभिकरण के द्वारा व्यवस्थित की जाती है। देखिए जब भी अनौपचारिक शिक्षा की बात की जाए तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ, अनौपचारिक शिक्षा जो होती है इसका कोई निश्चित जो है पाठ्यक्रम नहीं होता। देखिए थोड़ा इसको अच्छे तरीके से समझ लेते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। देखिए अनियमित शिक्षा को अनौपचारिक शिक्षा भी कहते हैं, तो ये आप कंफ्यूजन नहीं होना है, कभी अनौपचारिक शिक्षा या अनियमित शिक्षा आ जाए तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएं, तो ये ऐसा नहीं होना है। देखिए अनियमित शिक्षा या अनौपचारिक शिक्षा जो होती है यह पत्राचार, संपर्क कार्यक्रम, जनसंचार के साधन द्वारा शिक्षा प्रदान की जाती है। इसके लक्ष्य और उद्देश्य निश्चित नहीं होते हैं और ना ही कोई निश्चित पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तक, शिक्षण विधि या समय सारणी होती है, इसमें कोई निश्चितता नहीं होती, ये आपको ध्यान देना है। अगला प्रश्न है कि समाज में लिंग समानता का मानदंड निम्न से कौन सा हो सकता है? पुरुष और महिला शिक्षकों की संख्या की तुलना, कक्षा बारह में लड़कों और लड़कियों द्वारा प्राप्तांक द्वारा जो प्राप्त प्राप्तांक होता है, कक्षा बारह तक जीवित लड़क लड़कों और लड़कियों की संख्या की तुलना, या हम कह सकते हैं कि क्या लड़की के छात्रों को स्कूल से बाहर आयोजित प्रतियोगिताओं में भाग लेना अनुमत नहीं है। तो देखिए प्रश्न है कि समाज में लिंग समानता का मानदंड जो है कौन हो सकता है? तो लिंग समानता में मानदंड यह है कि कक्षा बारह तक के जीवित लड़क लड़कों और लड़कियों की संख्या की तुलना करना, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न दिया गया है, ठीक है, उन्नीसवां प्रश्न क्या कह रहा है, सभी प्यारे में ध्यानपूर्वक देखेंगे क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। दोस्तों समा, समावेशी शिक्षा के पीछे तर्क दिया गया है, कौन सा तर्क होगा? समावेशी शिक्षा, समाज विषम है और स्कूलों को विषम समाज को पूरा करने के लिए समावेशी होना आवश्यक है। प्रदर्शन के लिए मानक प्रत्येक बच्चे के लिए सम्मान होना चाहिए। हमें विशेष बच्चों पर दया करने और उन्हें सुविधाओं तक पहुंच प्रदान करने की आवश्यकता है, या विशेष बच्चों के लिए अलग-अलग स्कूलों में सुविधा उपलब्ध कराने के लिए यह लागत प्रभावी नहीं है। देखिए समावेशी शिक्षा, देखिए समावेशी शिक्षा का तर्क क्या है कि समाज विषम है, ठीक है, समाज सभी अलग-अलग जातियां हैं, सारी चीज़ें से विषम है, स्कूल को विषम समाज को, स्कूल जो होते हैं वह विषम समाज को पूरा करने के लिए समावेशी होना चाहिए। जो हमारे विषम समाज हैं, हम लगा के रखें, कोई ओबीसी है, जनरल है, छुआछूत, ये सारी चीज़ें, ये उच्च प्रवृत्ति का है, ये निम्न प्रवृत्ति का है, ये ऊंची समाज का है, ये निम्न समाज का है, तो ये जो विषम समाज को पूरा करने के लिए ही समावेशी जो है, समावेशी विद्यालय, समावेशी शिक्षा होना चाहिए, तो समावेशी होना चाहिए। तो समावेशी शिक्षा के तर्क हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब देख लेते हैं दोस्तों अगला प्रश्न दिया गया है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। क्या कारण है जब एक बच्चा रोने लगता है जब उसकी दादी उसे अपनी माँ की गोद से ले लेती? इसका रीजन क्या है कि अलगाव की चिंता रहती है, सामाजिक चिंता रहती है, भावात्मक चिंता रहती है, अजनबी की चिंता रहती। देखिए अजनबी तो हो नहीं सकता, क्योंकि जब बच्चा रो, रोता है उसकी दादी उसे अपनी माँ की गोद में ले लेती है। आप ऐसा देखते होंगे जो दादी होती है अपनी माँ की गोद में ले लेती है तो बच्चा क्या होता है, अपने आप को अलग महसूस करता है, यानी अलगाव की उसे चिंता हो जाती है। तो यही आपका रीजन होगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। देखिए दोस्तों tenth plus twelfth plus third शिक्षा योजना की सन स्तुति की गई थी, किसके द्वारा की गई थी? कोठारी कमीशन द्वारा, देखिए मुदालियर कमीशन द्वारा, राधा कृष्णन कमीशन द्वारा या राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 द्वारा। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब किया गया? 1986 में। एक यहाँ से प्रश्न आपका क्रिएट हो गया, ठीक है। और बात करें ten plus two plus three शिक्षा योजना की सन, सन स्तुति किसके द्वारा की गई थी? तो यह कोठारी कमीशन के द्वारा की गई थी। और आपको पता है कोठारी कमीशन से एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है। इनसे सारे कंसेप्ट जान लेते हैं, कहाँ कहाँ से प्रश्न आपके बनते हैं। देखिए समान पाठ्यक्रम के जरिए बालक बालिकाओं को विज्ञान व गणित की शिक्षा दी जाए। दरअसल देखिए समान पाठ्यक्रम की अनुशंसा बालिकाओं को समान अवसर प्रदान करती है। और आपका यह कह रहा है कि 25% माध्यमिक स्कूलों को व्यावसायिक स्कूल में परिवर्तित करा दिया जाए। सभी बच्चों को प्राइमरी कक्षाओं में मातृभाषा में ही शिक्षा दी जाए, यह किसका कहना? कोठारी आयोग का कहना है। और माध्यमिक स्तर यानी कि सेकेंडरी लेवल पर स्थानीय भाषाओं में शिक्षण को प्रोत्साहन देना, तो किसका कहना? प्रश्न आ सकता है कि माध्यमिक स्तर पर स्थानीय भाषाओं के लिए शिक्षण को प्रोत्साहन दिया जाए, किसका कहना है? तो ये आपके कोठारी आयोग का कहना है, ठीक है। और 1 से 3 वर्ष की पूर्व प्राथमिक शिक्षा दी जाए, किसका कहना? कोठारी आयोग का कहना है। 6 वर्ष पूरे होने पर ही पहली कक्षा में नामांकन किया जाए। पहली सार्वजनिक परीक्षा 10 वर्ष की विद्यालय शिक्षा पूरी करने के बाद हो और विषय विभाजन कक्षा 9 के बदले कक्षा 10 के बाद हो। उच्च शिक्षा में 3 या उससे अधिक वर्ष स्नातक पाठ्यक्रम और उसके बाद विविध अवधि के पाठ्यक्रम हों। और माध्यमिक विद्यालय 2 प्रकार के होंगे, एक उच्च विद्यालय और एक होगा उच्चतर विद्यालय। ये नोट कर लेंगे। ये किसका कहना है कि माध्यमिक विद्यालय 2 प्रकार के होंगे, कोठारी आयोग का उच्च विद्यालय होंगे और उच्चतर विद्यालय होंगे। और कॉमन स्कूल सिस्टम लागू किया जाएगा तथा स्नातकोत्तर तक की शिक्षा मातृभाषा में दी जाएगी और शिक्षक की आर्थिक, सामाजिक और व्यावसायिक स्थिति सुधारने की सिफारिश की जाएगी। तो ये सारी चीज़ें कोठारी आयोग से जो पूछे जाते कंसेप्ट किया गया है। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। अगला प्रश्न है दोस्तों, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे और चैनल पे अगर पहली बार विजिट करें सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें। और दोस्तों अगर आपने टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया है, नोट्स पीडीएफ फाइल सब कुछ आपको फ्री में मिलेगा, टेलीग्राम में ज्वाइन करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम पर भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे सारी चीज़ें नोट्स मटेरियल एमसीक्यूज आपको मिलते रहेंगे।
अब बात करेंगे प्रश्न की कि शिक्षक सहानुभूति के द्वारा बालकों का संवेगात्मक विकास कर सकता है। यह कथन झा का है, थाउल्स का है, मैलोन्स का है या अकलोकर का है। तो शायद आपने यह मेरे सभी साठ परसेंट लोग मेरे प्यारे भाई बहन इस प्रश्न का आपने ना देखा होगा, ठीक है। तो शिक्षक सहानुभूति के द्वारा बालकों का संवेगात्मक विकास कर सकता है, तो ये बी एन झा का है, डॉक्टर बी एन झा आपने पढ़ा होगा, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है कि ऐसे प्रेरक जो विभिन्न व्यक्तियों के विभिन्न परिस्थितियों में पलने के कारण विकसित होते हैं क्या कहलाते हैं? सामाजिक प्रेरक, जन्मजात, व्यक्तिगत, व्यक्तित्व प्रेरक या इनमें से कोई नहीं। तो ऐसे प्रेरक जो व्यक्तियों के देखिए विभिन्न परिस्थितियों में पलने के कारण विकसित होते हैं तो वह हमारे व्यक्तिगत प्रेरक कहलाते हैं। अगला प्रश्न दिया गया, दिया गया है कि विजय डॉक्टर बनने की योग्यता रखता है, तो रिया शिक्षिका बनने की योग्यता रखती है। यह किस कारण से हो सकता है? आदत के कारण, अभिरुचि के कारण, वृद्धि बुद्धि के कारण या उपरोक्त सभी। देखिए विजय डॉक्टर बनने की योग्यता रखता है तो रिया जो है शिक्षिका बनने की योग्यता रखती है, तो किस कारण से हो सकता है? ये दोस्तों अभिरुचि के कारण होगा, क्योंकि विजय का डॉक्टर के प्रति उसकी अभिरुचि है और रिया जी का यहाँ पर शिक्षिका बनने की योग्यता पर रुचि है, तो आपका ये क्या कहलाएगा? अभिरुचि के कारण होता है कि हमारी रुचियाँ किस में हैं, किस किस पर है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्रम आपको सर्वाधिक स्वीकार करता है? एम अभिप्रेरणा, आई स्पष्टीकरण, प्रस्तुतिकरण, पी और आर होगा सार्थ कथन। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। चार ऑप्शन आपको दिया गया है, कौन कौन से आपको सर्वाधिक स्वीकार होगा, क्रम में लगाना है, ठीक है। तो आपका कौन सा क्रम सही होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आपको ध्यान दीजिए, पी यानी कि पहले नंबर में हमें प्रस्तुतिकरण करना है, दूसरे में क्या है फिर आपको अभिप्रेरणा करना है, तीसरे में फिर आपका स्पष्टीकरण और चौथे में आपको सारकथन करना है। तो ये आपका क्रम हो जाएगा, राइट ऑप्शन बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चार पांच प्रश्न और है, डिटेल के साथ जान लेते हैं क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। दोस्तों अगला प्रश्न है कि मान लीजिए कि गणित में एक बच्चे की स्थिति नौ साल के बराबर है, विज्ञान में दस साल, अंग्रेजी में ग्यारह साल और हिंदी में बारह साल के बाद उसकी शैक्षिक आयु क्या होगी? सभी प्यारे मित्र कमेंट करें। देखिए वही बच्चा देखिए गणित में नौ साल है, विज्ञान में दस साल है और अंग्रेजी में ग्यारह साल है और हिंदी में बारह है। अब इनको क्या करना है, टोटल ऐड कर लीजिए कितना आ रहा है, तो देखेंगे नौ दस उन्नीस और उन्नीस ग्यारह तीस और तीस बारह बयालीस होता है, बयालीस हो गए। कितने सब्जेक्ट हैं, एक दो तीन चार है, तो बयालीस बटे चार कर लीजिए सभी लोग। जी हाँ, बयालीस बटे चार कर लीजिए, चार एक कम चार और जीरो पॉइंट फाइव यानी दस दशमलव पाँच, तो उसकी शैक्षिक आयु क्या कहलाएगी, दस दशमलव पाँच साल हो जाएगी। ठीक है, आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि नीचे अच्छे शिक्षण की विशेषताएं दी गई हैं, इनमें कौन सा गलत दिया गया है आपको बताना है कि अच्छा शिक्षण आदेशात्मक होता है, अच्छा शिक्षण, अच्छा जो शिक्षण होता है प्रेरणादायक होता है, अच्छा शिक्षण सुनियोजित होता है या अच्छा शिक्षण पथ प्रदर्शक होता है। देखिए ये शिक्षण की विशेषताएं दी गई हैं। देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि जो अच्छा शिक्षण होगा वह पथ को प्रदर्शक करता है, यानी आपको सही रास्ता दिखाता है। अच्छा शिक्षण जो होता है सुनियोजित करता है आपको, ठीक है, और अच्छा जो शिक्षण होता है वह प्रेरणादायक होता है। लेकिन देखिए यह गलत दिया गया है कि अच्छा शिक्षण आदेशात्मक होता है। कोई भी एक अच्छा शिक्षण आपको आदेश नहीं करता है, वह आपको प्रेरणा देगा, आपको सुनियोजित करेगा, पथ प्रदर्शक करेगा, ठीक है। तो according to question right option number A हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया, देख लेते हैं 28 नंबर प्रश्न आपका क्या कह रहा है। सभी प्यारे मित्र ध्यानपूर्वक देखेंगे कि समाजीकरण के संदर्भ में स्कूलों में अक्सर एक छुपा पाठ्यक्रम होता है जिसमें शामिल होता है। किसमें क्या शामिल होता है? अपने विचारों के माध्यम से छात्रों के समाजीकरण की बातचीत और विरोध, मूल्यों और दृष्टिकोणों का शिक्षण और मूल्यांकन, या सहकर्मी और शिक्षकों का अनुकरण करके विशेष तरीके से जबरन सीखना, सोचना और व्यवहार करना। या हम ऑप्शन नंबर डी कह सकते हैं कि बातचीत और सामग्रियों के माध्यम से स्कूलों में प्रस्तुत सामाजिक भूमिकाओं के बारे में अनौपचारिक संकेत। तो समाजीकरण के संदर्भ में स्कूलों में अक्सर एक छिपा हुआ पाठ्यक्रम होता है जिसमें क्या शामिल होता है, उसमें दोस्तों बातचीत और सामग्रियों के माध्यम से स्कूलों में प्रस्तुत सामाजिक भूमिकाओं के बारे में अनौपचारिक संकेत शामिल होता है। दो महत्वपूर्ण प्रश्न और बचे हैं, ध्यानपूर्वक इनको अटेंड करें दोस्तों। अगर किसी बच्चे में वायुमंडल के साथ स्वामित्व करना सीखा है तो शिक्षक के रूप में उस बच्चे के बारे में आपकी क्या राय होगी? जी हाँ, अगर कोई भी बच्चा वायुमंडल के साथ स्वामित्व करना सीखा है तो शिक्षक के रूप में उस बच्चे के बारे में आपकी क्या राय होगी? मूढ़, बौद्धिक, अपने वातावरण का अच्छा ज्ञान नहीं है, या सरल प्रक्रिया कहेंगे। तो कोई बच्चा जब वायुमंडल के साथ स्वामित्व करना सीख लेता है तो ना ही वह मूढ़ होगा, ना ही वह सरल प्रक्रिया कहलाएगी। क्या सभी कोई कर सकता है क्या? क्या सभी बच्चे वायुमंडल के साथ स्वामित्व करना सीख सकते हैं क्या? नहीं कर सकते, तो यह सरल प्रक्रिया तो आएगी नहीं, और वह अपने वातावरण का अच्छा ज्ञान नहीं, तो ऐसा तो हो नहीं सकता, तो ये कहलाएगा बौद्धिक। जी हाँ, अगर कोई बच्चा वायुमंडल के साथ स्वामित्व करना सीख लेता है तो शिक्षक के रूप में आपकी राय होनी चाहिए, बौद्धिक रूप में होनी चाहिए। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये अंतिम प्रश्न है, तीसवां प्रश्न है इस प्रैक्टिस, इस मॉडल पेपर का, और लगभग 10 से 15 मॉडल पेपर हम लाने वाले हैं, ठीक है, प्रत्येक सब्जेक्ट वाइज, और 10 से लेके 15 मॉडल पेपर टोटल पूरा 150 क्वेश्चन एक साथ करेंगे। वह होगा जब आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे। जब आपका एडमिट कार्ड इशू हो जाएगा तब 150 क्वेश्चन हम करेंगे। कितने? 10 से लेके 15 मॉडल पेपर आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे तैयार करेंगे। ठीक है, वो तैयार हो भी रहे हैं, हमारी टीम द्वारा तैयार की जा रही है। और जो पार्ट वाइज सब्जेक्ट वाइज आपके मॉडल पेपर अब शुरू कर दिए हैं। मैंने आपको बताया था अप्रैल से शुरू करना है, लेकिन मेरा दिल और दिमाग कहता है जो करो सो आज करो, आज से ही शुरू करो। तो जी सर, ठीक है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करें, फीडबैक करें। और अंतिम प्रश्न जान लेते हैं कि एक बच्चा तर्क संगत के रूप में अमूर्त पूर्वाग्रहों और परीक्षण परिकल्पनाओं के बारे में सोच सकता है, तो पियाजे द्वारा बताई गई विशेषता। आप बोलेंगे जीन पियाजे जी का जिक्र ही नहीं आया है, तो देखिए अंतिम प्रश्न में आपका जिक्र भी आ गया कि एक बच्चा तर्क संगत रूप में अमूर्त पूर्वाग्रहों और परीक्षण परिकल्पनाओं के बारे में सोच सकता है, तो ये जीन पियाजे द्वारा बताई गई विशेषता कौन सी कहलाएगी? पूर्व परिचालन चरण, कंक्रीट परिचालन चरण, औपचारिक परिचालन चरण या इनमें से कोई नहीं। तो Jaiswal Sir के साथ let's crack for TT exam one and one zero and one, यानी one hundred and one percent sure and pure, powered by शिक्षा ही प्रकाश है। और इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये आपके लिए मॉक क्वेश्चन है, ये आपके लिए मॉक क्वेश्चन है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करके बताएंगे कौन सा होगा। और चलिए नेक्स्ट मॉडल पेपर मिलते हैं, नेक्स्ट सब्जेक्ट का मॉडल पेपर तैयार किया जाएगा, इसके बाद आपका ठीक है क्लासेज आएगी। तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद सभी का, जय हिंद, वंदे।